ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologerkmsinha और मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए समझते हैं कल 29 मार्च 2024 कैसा बीतेगा मेष से लेकर मीन लग्न वाले जातकों के लिए। और सबसे पहले पंचांग की बात करते हैं। देखिए, कल चैत्र कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है और ये चतुर्थी तिथि रात्रि आठ बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद पंचमी तिथि का प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा का जो गोचर रहेगा विशाखा नक्षत्र में आठ बजकर छत्तीस मिनट रात्रि तक रहेगा। उसके बाद अनुराधा नक्षत्र में चंद्रमा का गोचर होगा। वज्र योग का निर्माण ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट रात्रि तक रहेगा। उसके बाद सिद्धि योग बनेगा। भवकरण सात बजकर बयालीस मिनट प्रातःकाल के बाद बालवकरण आठ बजकर इक्कीस मिनट रात्रि तक रहेगा। दो बजकर नौ मिनट दोपहर तक चंद्रमा तुला में रहेंगे। उसके बाद अपनी परम नीच राशि वृश्चिक में ये गोचर करेंगे। तो आइए समझते हैं प्रत्येक लग्न वाले जातकों पर इसका क्या प्रभाव होगा और स्टार्ट करते हैं मेष लग्न वाले जातकों से। देखिए, कल आपका स्वास्थ्य पहले की अपेक्षा ज़्यादा अच्छा रहेगा। कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता कल मिलते हुए दिख रही है। आर्थिक स्थिति हालांकि प्रभावित हो सकती है। जीवन साथी के साथ जो संबंध होंगे वो आपके मजबूत होंगे। परिवार के साथ कहीं घूमना अगर प्लान करना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। लव रोमांस में मजबूती आएगी। वरिष्ठ अधिकारियों का सहयोग भी कल आपको मिलेगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो पचासी प्रतिशत तक का समय अच्छा है। कल का शुभ अंक छः और शुभ रंग आसमानी बन रहा है। उपाय के लिए भगवान विष्णु की अगर आप आराधना करते हैं तो कल का दिन अति उत्तम रहने वाला है। वृषभ लगन की बात करते हैं। देखिए, कल आपका दिन सामान्य ही रहने वाला है। समाज में हालांकि आपकी मान पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी और कार्य क्षेत्र में आपको कुछ रुकावटों के बाद सफलता मिलते हुए दिखाई दे रही है। परिवार में खुशियों का माहौल भी बना रहेगा और अविवाहित जातकों के लिए विवाह के प्रस्ताव भी कल के दिन आ सकते हैं। आपके शत्रु आपको हानि पहुंचाने की भी कल कोशिश कर सकते हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन अठहत्तर प्रतिशत तक अच्छा है। शुभ अंक नौ और शुभ रंग नारंगी बनता है। उपाय के लिए शिवजी की अगर आप कल के दिन आराधना करें तो दिन आपके लिए श्रेष्ठ रहने वाला है। मिथुन लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आप अत्यधिक प्रसन्न रहेंगे। सामाजिक कार्यों में आप अच्छा नाम कमाएंगे। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में उच्च सफलता भी प्राप्त होगी। स्वास्थ्य से संबंधित छोटी मोटी समस्याएं जो है वो लगी रहेंगी और भाई बहनों का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा।
पैसों के लेन देन से बचने की आवश्यकता होगी। लव रोमांस जो रहेगा वो सफल रहेगा और शिक्षा के क्षेत्र में नए परिणाम भी आप हासिल कर पाइएगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन बयासी प्रतिशत तक अच्छा रहने वाला है। शुभ अंक एक और शुभ रंग केसरिया बन रहा है। उपाय के लिए लक्ष्मी माँ के मंदिर में नारियल आपको चढ़ाना चाहिए। कर्क लगन की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा और कार्य व्यवसाय में कुछ हालांकि चैलेंजेस आ सकते हैं कल के दिन। आर्थिक क्षेत्र में लाभ कमाने में आप सक्षम भी रहेंगे और जीवन साथी का सहयोग भी आपको मिलेगा और पैतृक संपत्ति से लाभ की प्राप्ति भी आपको कल स्पष्ट रूप से दिखेगा। प्रेम जीवन में मधुरता मिलेगी और भाई बहनों का सहयोग भी आपको मिलता रहेगा। स्वास्थ्य पहले की अपेक्षा उत्तम रहने वाला है। शिक्षा के क्षेत्र में जो भी आप प्रयास करेंगे उसमें आप सफल होंगे। कुल मिलाकर कल का दिन 80 प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक चार और शुभ रंग नीला बनेगा। उपाय के लिए माथे पर चंदन का अगर आप तिलक लगाते हैं दिन अच्छा बीतने वाला। सिंह लग्न की बात करते हैं। देखिए, आपका स्वास्थ्य जो रहेगा ओवरऑल ठीक रहेगा। मान, पद, प्रतिष्ठा बढ़ेगी, घर परिवार में खुशियों का माहौल भी बना रहेगा। लेकिन काम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ यात्राएं भी अकस्मात हो सकती हैं। नौकरी के क्षेत्र में अधिक परिश्रम करने के बाद ही सफलता आपको मिलेगी। हालांकि आय के नए स्रोत भी आप कल के दिन प्राप्त करेंगे। अविवाहित जातकों के लिए विवाह का प्रस्ताव कल आ सकता है। कुल मिलाकर इक्यासी प्रतिशत तक का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक दो, शुभ रंग ग्रे बन रहा है। उपाय के लिए सूर्यदेव के बीज मंत्र का जाप कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। कन्या लग्न की बात करते हैं। देखिए, कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी व्यवसाय के दृष्टिकोण से दिन जो रहेगा वो बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर चिंता की बात जो है बहुत ज़्यादा तो नहीं रहेगी, लेकिन स्वास्थ्य पर थोड़ा सचेत रहिएगा। स्वास्थ्य को लेकर आप लापरवाही बिल्कुल भी नहीं बरतिएगा। साझेदारी में कोई भी अगर आप काम कर रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगी और प्रेम संबंध आपके सामान्य रहेंगे। कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा। आर्थिक स्थिति जो रहेगी वो पहले से मजबूत होगी। कुल मिलाकर 80 प्रतिशत तक का दिन कल के लिए अच्छा है। कल का शुभ अंक सात और शुभ रंग मैरून बन रहा है। उपाय के लिए गणेश जी को दूर्वा अर्पित कीजिए, दिन आपका अच्छा बीतेगा। तुला लग्न की बात करते हैं। कार्य व्यवसाय में मिश्रित परिणाम मिलेगा। परिवार के सदस्य धार्मिक स्थल की यात्रा पर भी कल जा सकते हैं। भूमि, वाहन, मकान का पूर्ण सुख आपको प्राप्त होगा।
जीवन साथी के साथ मतभेद भी किसी प्रकार का अकस्मात हो सकता है और लव रोमांस जो रहेगा वो कल सामान्य रहेगा। स्वास्थ्य समस्या से आप परेशान भी कल रहेंगे, थोड़ा स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए। आध्यात्मिक क्षेत्रों में रुचि बढ़ेगी और पैतृक संपत्ति से लाभ की प्राप्ति होगी। शिक्षा क्षेत्र में आगे बढ़ने का निरंतर आप प्रयास करेंगे जो सफल भी रहेगा। कुल मिलाकर कल का दिन 80 प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। शुभ अंक एक और शुभ रंग हरा बन रहा है। उपाय के लिए सूर्यदेव को नियमित अगर आप जल अर्पित करते हैं, दिन आपके फेवर में रहेगा। वृश्चिक लगन की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम देने वाला है। पारिवारिक जीवन में तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, लेकिन कार्य व्यवसाय को लेकर नई योजना बनाना कल के दिन बिल्कुल अनुकूल नहीं होगा। आर्थिक क्षेत्रों में उतार चढ़ाव लगा रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर भी कल के दिन आप अत्यधिक चिंतित रहेंगे और ये मानसिक रूप से स्वास्थ्य ज़्यादा परेशान रहेगा। विद्यार्थी जातकों को शिक्षा में अत्यधिक परिश्रम करने पड़ सकते हैं। जीवन साथी के साथ रिश्ते जो रहेंगे वो मधुर होंगे। लव रोमांस सफल रहेगा और आय के नए साधन भी कल आपको प्राप्त होंगे। कुल मिलाकर कल का जो दिन रहेगा पचहत्तर प्रतिशत तक आपके फेवर में रहेगा। कल का जो शुभ अंक है वो आठ और शुभ रंग सफ़ेद बन रहा है। उपाय के लिए गायत्री मंत्र का अगर आप जाप करते हैं तो दिन आपके फेवर में रहने वाला है। धनु लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आप ज़्यादातर व्यस्त हो सकते हैं। कार्य व्यवसाय में पूर्ण सफलता हालांकि आपको मिलेगी। पारिवारिक जीवन में माता पिता का सहयोग भी आपको मिलेगा। आपका स्वास्थ्य पहले की अपेक्षा अच्छा रहेगा, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहने वाला है। लव रोमांस में जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए विदेश जा सकते हैं। ट्रांजैक्शन मामले में हालांकि सतर्क रहिएगा। आर्थिक स्थिति आपकी पहले से अच्छी दिखाई दे रही है। पचासी प्रतिशत तक का दिन अच्छा है। शुभ अंक छः, शुभ रंग आसमानी है। उपाय के लिए कल के दिन विष्णु भगवान की जितनी आराधना कर लें आपके लिए अच्छा रहेगा। मकर लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन व्यर्थ की चिंतित आ, की जो चिंता होती है आपको सता सकती है और लेकिन व्यापार में आपको उत्तम लाभ मिलेगा। पारिवारिक जीवन में परेशानियां उत्पन्न हो सकती है। धार्मिक यात्रा से भाग्य में वृद्धि भी होगी। स्वास्थ्य संबंधित बीमारियों से आपको हालांकि राहत मिल सकती है कल के दिन और आर्थिक रूप से कहा जाए तो अत्यधिक परिश्रम भी कल आपको करना पड़ सकता है। शिक्षा को लेकर आप थोड़े चिंतित ज़रूर हो सकते हैं और कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में आपको पॉजिटिव अवसर प्राप्त होने वाले हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन बहत्तर प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक नौ, शुभ रंग नारंगी बन रहा है। उपाय के लिए दूध में शहद मिलाकर शिवलिंग में शिवलिंग का अभिषेक अगर करते हैं तो कल का दिन आपके लिए अति उत्तम बीतेगा। कुंभ लग्न की बात करते हैं।
देखिए, कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में नए अवसर प्राप्त होंगे। मित्र और रिश्तेदारों से आर्थिक सहयोग प्राप्त होगा। परिवार के साथ लंबी दूरी की यात्रा पर जा सकते हैं। छोटी मोटी स्वास्थ्य समस्याएं लगी रहेगी। दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहेगा और शिक्षा क्षेत्र में मित्रों के सहयोग से तरक्की प्राप्त करेंगे। कुल मिलाकर कल का दिन 75% तक अच्छा रहेगा। शुभ अंक 7 और शुभ रंग मैरून है। उपाय के लिए विकलांगों को भोजन खिलाएं तथा उनकी मदद करें। अब हम अंतिम लग्न की बात करते हैं। मीन लग्न वाले जातकों का कल का दिन कैसा बीते। देखिए, कल आप आर्थिक रूप से थोड़ा चिंतित हो सकते हैं। परिवार के सदस्यों के साथ धार्मिक यात्राएं भी हो सकती है। कार्य व्यवसाय के लिए अत्यधिक मेहनत आपको करना पड़ेगा। जीवन साथी के सहयोग से बिगड़ा काम बन जाएगा। प्रेम जीवन में मधुरता आएगी और प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने की जो रुचि है वो बढ़ेगी। लंबे समय से किए गए निवेश में धन लाभ होगा। कुल मिलाकर कल का दिन 70% तक अच्छा रहने वाला है। कल का शुभ अंक 6 और शुभ रंग आसमानी बन रहा है। उपाय के लिए अपने इष्ट देव को पुष्प अर्पित करते हैं, दिन अच्छा बीतेगा। आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं astrologerkmsinha। ओम नमः शिवाय।